नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल IPL Champions पर। रांची में भारत और इंग्लैंड के बीच चौथा टेस्ट मैच जारी है। भारतीय टीम को मैच जीतने के लिए एक सौ बानवे रनों का टारगेट मिला है। तीसरे दिन स्टंप के समय भारत ने बिना किसी नुकसान के 40 रन बना लिए। स्टंप के समय Yashasvi Jaiswal 16 और रोहित शर्मा 24 रन पर नाबाद लौटे। अब भारत जीत से सिर्फ एक सौ बावन रन दूर है। बता दें कि इंग्लैंड ने अपनी पहली पारी में तीन सौ तिरपन रन बनाए थे। इसके बाद भारतीय टीम की पहली पारी 307 रनों पर सिमट गई थी। यानी पहली पारी के आधार पर इंग्लैंड को 46 रनों की लीड मिली थी। इसके बाद इंग्लैंड की दूसरी पारी 145 रनों पर सिमट गई और भारत को जीत के लिए 200 रनों से कम का टारगेट मिला। इंग्लैंड के लिए दूसरी पारी में ओपनर जैक क्राउली ही संघर्ष कर पाए। क्राउली ने 60 रनों की पारी खेली। क्राउली के अलावा जॉनी बेयरस्टो ने 30 रनों की पारी खेली। भारत की ओर से आर अश्विन ने 5 और कुलदीप यादव ने 4 विकेट लिए। अश्विन का ये पैंतीसवां पांच विकेट हॉल रहा। वहीं कुलदीप यादव ने 4 और रविंद्र जडेजा ने 1 विकेट लिया। कुलदीप 28 रन बनाकर आउट हुए। वहीं जुरेल ने अपने टेस्ट करियर की पहली 50 लगा दी। जुरेल ने एक सौ उनचास गेंदों का सामना करते हुए 90 रन बनाए। जुरेल ने अपनी पारी में 6 चौके और 4 छक्के लगाए। इंग्लैंड की ओर से शोएब बशीर ने सबसे ज्यादा 5 विकेट चटकाए। वहीं टॉम हार्टले को 3 जबकि एंडरसन को 2 सफलताएं हासिल हुई। आइए अब बात करते हैं उस खिलाड़ी के बारे में जिसकी करंट फॉर्म टीम इंडिया के लिए परेशानी खड़ी कर सकती है। हम बात कर रहे हैं विराट कोहली के रिप्लेसमेंट के तौर पर टीम इंडिया में शामिल किए गए रजत पाटीदार की, जिनका फॉर्म गड़बड़ाया हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि क्या पाटीदार को सीरीज के अंतिम टेस्ट मैच को धर्मशाला में भी मौका मिलेगा। रजत पाटीदार को इंग्लैंड के खिलाफ मौजूदा सीरीज में विराट कोहली के रिप्लेसमेंट के तौर पर टीम इंडिया में शामिल किया गया। उनसे बड़ी उम्मीदें थी। टीम इंडिया के मैनेजमेंट ने भी उन पर भरोसा जताया। कोहली के फेवरेट बल्लेबाजी पोजीशन यानी नंबर 4 पर उनको खेलने का मौका मिला। अब तक वो 5 इनिंग्स खेले हैं, सभी में उनका बैटिंग ऑर्डर नंबर 4 ही रहा है, पर उनका सीरीज में प्रदर्शन उनकी प्रतिभा के अनुसार नहीं रहा है। हालांकि रांची टेस्ट की एक पारी अभी बाकी है। पाटीदार ने अब तक 5 मैचों में केवल 63 रन बनाए हैं।
इस दौरान उनका एवरेज है बारह दशमलव छह है। पाटीदार का यह प्रदर्शन उनके घरेलू cricket में प्रदर्शन के भी आसपास नहीं है। इस दौरान राठौड़ ने इस बात पर जोर दिया था कि कोई खिलाड़ी केवल दो खराब मैचों के आधार पर बेकार प्लेयर नहीं हो जाता है, ये किसी के साथ भी हो सकता है। ऐसे में एक बात तो साफ है कि फिलहाल टीम इंडिया का मैनेजमेंट पाटीदार के साथ नजर आ रहा है। वैसे टीम इंडिया के मैनेजमेंट का यह फैसला सही भी माना जा सकता है, क्योंकि हाल में शुभमन गिल के साथ भी ऐसा हुआ था, वो लगातार टेस्ट cricket में फुस हो रहे थे। इसके बाद भी उनको टीम में रखा गया। वाइजैग, विशाखापत्तनम में 332 दिनों बाद उन्होंने टेस्ट शतक जड़ा था। पाटीदार ने वाइजैग में डेब्यू मैच की पहली पारी में 32 रनों की पारी खेली। इस दौरान उन्होंने 78 गेंदों का सामना किया। फिर उसके बाद वो कोई भी इनिंग लंबी नहीं खींच सके। इसके बाद पाटीदार 9 रन वाइजैग में, 5 और 0 रन राजकोट टेस्ट में, रांची टेस्ट में 17 रनों पर आउट हुए। हालांकि पाटीदार किसी भी मैच में खराब शॉट खेलकर आउट नहीं हुए हैं। शायद वो इंटरनेशनल मैचों का प्रेशर हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, जो उनके आउट होने की वजह बन रहा है। हम उम्मीद करते हैं कि रजत पाटीदार जल्द ही फॉर्म में वापस लौट आएंगे और इंडिया के सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करेंगे। दोस्तों, यह था तीसरे दिन के खेल का विश्लेषण और एक युवा खिलाड़ी की कहानी। चौथे दिन के खेल के बारे में जानने के लिए बने रहे कल भी हमारे साथ। हमें उम्मीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर हाँ, तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना न भूलें। इस तरह की प्रेरणादायक कहानियों के लिए हमारे साथ बने रहें। धन्यवाद और फिर मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ।